प्लांट्स हमें ये सिखाते हैं कि किसी भी कठिन परिस्थिति में हमें हार नहीं मानना चाहिए। प्लांट्स को कितना भी काटो, वो फिर ग्रो करते हैं और वो भी दुगनी उत्साह से। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Sneha's Green Fairies और आज हम जानेंगे कि Chhatai या pruning Ke Baad Plants Kyu बढ़ते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मार्च का मंथ है और अब प्लांट्स में ग्रोथ का टाइम है और इसके लिए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है। प्लांट्स को फर्टिलाइज़र के साथ साथ प्रूनिंग भी चाहिए ताकि उनमें नई डालियाँ आएँ, कलियाँ आएँ, क्योंकि नई डालियों पर ही कलियाँ आती हैं। और अगर पत्तों वाले प्लांट्स हैं तो प्रूनिंग के बाद उन्हें एक अच्छा हेल्दी बुशी शेप मिलता है। चाहे प्लांट्स लेगी हो, कहीं हो, इंसेक्ट अटैक हो या फिर कोई इंजरी हो प्लांट को या फ्लावरिंग नहीं हो रही हो, सभी प्रॉब्लम्स का एक ही हल है और वो है प्रूनिंग। प्रूनिंग यानी प्लांट्स के अलग-अलग पार्ट की कटाई Chhatai. जब हम किसी प्लांट की प्रूनिंग करते हैं तो उसको फर्टिलाइज़र हमें ज़रूर देना चाहिए, क्योंकि इस टाइम प्लांट को एनर्जी चाहिए होती है। इसलिए इस बात का ख्याल हमें हमेशा रखना चाहिए। पर एक सवाल है कि प्लांट्स के साथ प्रूनिंग का नियम क्यों है? प्रूनिंग के बाद ऐसा क्या होता है कि प्लांट्स तेज़ी से ग्रो करते हैं? इसका कारण है प्लांट्स के एपेक्स में प्रेजेंट एक growth hormone auxin. Auxin active हो जाता है और साइड साइड में स्रावित होता है। इसी कारण प्लांट्स में नए स्टेम, पत्तियां, कलियां सभी आते हैं और प्लांट्स पहले से हेल्दी और बूशी नज़र आते हैं। यहाँ ऑक्सिन की बहुत बड़ी भूमिका होती है प्लांट के ग्रोथ में। तो ये थी मेरी जानकारी प्लांट और प्रूनिंग के बारे में, जो कि मार्च महीने में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हम सभी के लिए। तो अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.